हेलो वेलकम दोस्तों। दोस्तों Accounts का जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है BILLS OF EXCHANGE, बहुत ही इजी चैप्टर है। आपको उस चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह गए, क्योंकि ये देखा गया है कि अकाउंट में जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं वो टेक्स्ट बुक के नीचे से ही आते हैं। तो BILLS OF EXCHANGE में जब मैं आपको सारे ऑब्जेक्टिव पढ़ाऊँगा, मतलब मेरा ये टास्क है कि आप लोगों को टेक्स्ट बुक के नीचे के जितने भी ऑब्जेक्टिव है, जो भी, अ, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है इफ पॉसिबल, तो वो भी मैं करवा के दूँ और BILLS OF EXCHANGE का एक रिवीजन हो जाएगा आने वाले कुछ वक्त। और बहुत बच्चे ऑब्जेक्टिव्स को लर्न करते, कोई जरूरत नहीं आपको लर्न नहीं करना है दोस्तों, आपको सिर्फ चीजों को समझना है और आपको वो लॉन्ग टर्म अपने ब्रेन में, आपके दिमाग में वो याद रह जाएगा करके। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान दीजिए, आप टेक्स्ट बुक निकाल के बैठिए, आपको सीधा-सीधा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव मिल जाएँगे और जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे वैसे उसे समझिए। देखो, जिन बच्चों का BILLS OF EXCHANGE हो गया उनके लिए लेक्चर हो सकता है कि बहुत ही आपको इजी लगे, लेकिन ऐसे भी ज-, जनता है, ऐसे भी, अ, मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने ये पढ़ा ही नहीं है और उनको समझाना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो ध्यान से सुनिएगा कि मैं क्या बता रहा हूँ। दोस्तों देखिए, सबसे पहला सवाल क्या आ रहा है एक मार्क्स के लिए, the person on whom bill is drawn it is called dash dash. अब इसका आंसर तो एकदम सिंपल है, क्या है सर, जिस पे बिल ड्रॉ होता है उसे क्या कहा जाता है, ड्रॉई कहा जाता है। क्या? ड्रॉई। लेकिन अब आपको ये कंसेप्ट पता है क्या दोस्तों? क्या कंसेप्ट? BILLS OF EXCHANGE में कितनी पार्टी होती है टोटल? तीन पार्टीज होती है। बोलो कितने पार्टीज होती है बेटा? तीन पार्टीज। कौन कौन सी होती है BILLS OF EXCHANGE में तीन पार्टी? एक होता है ड्रॉई, एक होता है ड्रॉवर और एक होता है पेई। ये तीनों पार्टी BILLS OF EXCHANGE की है। देखो जो ग्रीन है वो तो आंसर है, अब मैं समझा रहा हूं, कंसेप्ट समझ लेना। जो व्यक्ति बिल को ड्रॉ करता है, आई रिपीट, जो व्यक्ति बिल बनाता है उसे क्या कहा जाता है बोलो तो ड्रॉवर। जिसपे बिल ड्रॉ होता है, जैसे कि क्वेश्चन क्या था, the person on whom bill is drawn, जिसपे बिल ड्रॉ हुआ है उसे क्या कहा जाता है, ड्रॉई। तो सर पेई किसे कहा जाता है, तीसरा पार्टी? दोस्तों जिसके हाथ में बिल होता है on the date of payment, जब बिल ऑनर होने वाला है, या फिर इन अदर वर्ड में कहूं जिसको पैसे मिलते हैं, है ना, जिसको पैसे मिलते हैं उसे क्या कहा जाता है, पेई कहा जाता है। बहुत बार बच्चों को मिसकंसेप्शन है कि जो पैसा देता है वो पेई है क्या सर? बिल्कुल नहीं। तो मुझे बताओ इस पॉइंट से मैंने BILLS OF EXCHANGE का क्या कंसेप्ट क्लियर किया? BILLS OF EXCHANGE में टोटल कितनी पार्टी होती है बोलो तो दोस्तों? तीन। कौन कौन सी तीन पार्टी होती है? एक होता है ड्रॉवर। ड्रॉवर किसे कहते हैं? जो बिल ड्रॉ करता है उसे ड्रॉवर कहते हैं। अच्छा, ड्रॉई किसे कहते हैं? जिसपे बिल ड्रॉ होता है उसे ड्रॉई कहते हैं। दोस्तों तो इन अदर वर्ड कहूं मैं, जो सेलर है सेलर वो हमेशा क्या रहेगा, ड्रॉवर रहेगा। जहां पे बच्चों को कंफ्यूजन होता है ना कि सर हमारा कळतच नहीं, ए ने बी को गुड्स सेल किया तो बिल कौन ड्रॉ करेगा, जो सेलर है।
ड्रॉई कौन है? जो बायर रहेगा, हमेशा याद रखना, जो बायर है वो कौन रहेगा बेटा? ड्रॉई। और पेई कौन है? ड्रॉवर पेई हो सकता है, ठीक है, अगर उससे पैसे मिले तो, नहीं तो बिल इंडोर्स कर दिया गया तो वो ड्रॉई रहेगा। बहुत मैंने शांति से बार बार रिपीट करके एक चीज खत्म कर दी। चलो आगे दूसरा सवाल, before acceptance of bill it is called dash dash. दोस्तों समझिए यहाँ पे ये ड्रॉवर है, अब आपको वो कंसेप्ट तो समझ में आएगी, इसका आंसर ड्राफ्ट है लेकिन लर्न नहीं करना है, समझो ये कंसेप्ट को समझो। ये ड्रॉवर है ए व्यक्ति, इसने बिल ड्रॉ किया बी पे, तो बी कौन हो गया? ड्रॉवी। बोलो मेरे साथ, कौन हो गया? ड्रॉवी। लेकिन दोस्तों कंसेप्ट क्या है कि ए ने तो बिल बनाया, लेकिन जब तक बी साइन नहीं करेगा, क्या नहीं करेगा? साइन, मतलब एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो इन्होंने क्या कहा है? बिफोर द एक्सेप्टेंस, जब तक ड्रॉई बिल को एक्सेप्ट नहीं करता तब तक उसे क्या कहा जाता है? तो आंसर इज ड्राफ्ट. क्या कहा जाता है बेटा? ड्राफ्ट। तो याद रखना, before acceptance the bill it is called क्या? ड्राफ्ट। बोलो मेरे साथ वापस एक बार, ड्राफ्ट। और एक बार वो एक्सेप्ट हो गया तो उसे किसमें कन्वर्जन हो जाएगा? BILL OF EXCHANGE में हो जाएगा कन्वर्जन। क्या क्लियर है? दो पॉइंट समझे? यस और नो? यस सर करके, वेरी गुड। चलो अब यहाँ पे ध्यान दो, तीसरा पॉइंट आ रहा है आपके सामने। When the bill is, when the, when the due date of the bill drawn falls due on the public holiday. अब देखो दोस्तों यहाँ पे कंसेप्ट क्या था पता है कि अगर पब्लिक हॉलीडे पे आपका बिल का ड्यू डेट आता है, मतलब वो हॉलीडे है आपको पहले से पता है, बोलो यस और नो? हाँ सर। तो अगर आपको वो पहले से पता है कि पब्लिक हॉलीडे है तो ध्यान, ध्यान से सुनो, क्या पता तेरा यहाँ पे अगर कोई भी हॉलीडे नहीं है तो आपका ड्यू डेट पे पैसा दे देना है आपको, प्लस तीन दिन ऐड वगैरह करके वो वाला चीज हो जाएगा। वो सब ऐड करके अगर पब्लिक हॉलीडे आया, पब्लिक हॉलीडे मतलब पहले से पता है क्या? हाँ सर ये तो हमें पहले से पता है कि इस दिन छुट्टी है, मतलब संडे है भाई, पहले से पता है कि छुट्टी रहेगा, तो ऐसे कुछ चीज है तो आप लोग कौन से दिन पैसा दोगे? प्रीसीडिंग डे। कौन सा दिन बेटा? प्रीसीडिंग। और एक सवाल आएगा इमरजेंसी हॉलीडे, बोलो कौन सा बेटा? इमरजेंसी। और इमरजेंसी हॉलीडे आया तो आप कब बिल ड्रॉ करोगे? नेक्स्ट डे को ऑनर करोगे, मतलब वो ड्यू डेट आएगा नेक्स्ट डे। तो याद रखना कंसेप्ट क्या था यहाँ पे, आपको बिल का कौन सा डेट बोला, उन्होंने कहा कि अगर ड्यू डेट कब फॉल हुआ, पब्लिक हॉलीडे पे फॉल हुआ, तो कंसेप्ट है मालिक, आपने पढ़ा हुआ है कि पब्लिक हॉलीडे पहले से पता है कि छुट्टी है, तो आप जो भी बिल है वो कब प्रीसीडिंग डे पे क्या करोगे बेटा, वो पेमेंट करोगे करके, payment must be made on preceding day. चलो तो नेक्स्ट डे कब होगा बोलना तो मुझे बता दो, अगर इमरजेंसी हॉलीडे आया, समझ में आया? सेम डे कब होगा? जब कुछ भी नहीं है, ना तो पब्लिक हॉलीडे ना तो इमरजेंसी हॉलीडे, तो ड्यू डेट पे ही पेमेंट करना पड़ेगा। तीनों पॉइंट समझे क्या राजा? चलो वंस अगेन मुझे बताओ, आप पहली बार भी BILL OF EXCHANGE देख रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, BILL OF EXCHANGE में कुछ रूल्स है, अगर आप लोगों का ड्यू डेट पब्लिक हॉलीडे पे आया, मतलब पहले से पता है, तो आप पेमेंट कब करोगे? प्रीसीडिंग डेज। प्रीसीडिंग मतलब एक दिन पहले। अगर आपका जो पेमेंट है वो एक दिन, मतलब इमरजेंसी हॉलीडे आया, कौन सा? पब्लिक की जगह अगर यहाँ पे होता इमरजेंसी हॉलीडे, देखो पब्लिक हॉलीडे की जगह इमरजेंसी होता तो फिर आंसर क्या हो जाता? नेक्स्ट डे। ठीक है सर। चलो दोस्तों चौथा question, the due date of bill drawn for two months on twenty third November two thousand nineteen, क्या रहेगा बताओ दोस्तों। अब आपको दो महीने ऐड करने हैं यहाँ पे, देखो मंथ में दिया है तो टेंशन होता ही नहीं है। ट्वेंटी थर्ड नवंबर एक महीना ऐड करो, क्या आ जाएगा? ट्वेंटी थर्ड दिसंबर। और एक महीना ऐड करो, क्या आ जाएगा? ट्वेंटी थर्ड जनवरी। तो क्या यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है कि आपको ट्वेंटी थर्ड जनवरी? यस, लेकिन ये आंसर नहीं है दोस्तों, समझिए। हम लोगों का ड्यू डेट कब आता है? जब हम इसमें कितने दिन ऐड करते हैं सर? थ्री डेज जो ग्रेस के है वो ऐड करेंगे। तो मुझे बताओ ट्वेंटी थ्री और थ्री कितने होते हैं? ट्वेंटी सिक्स जनवरी। लेकिन ट्वेंटी सिक्स जनवरी ये तो क्या होगा दोस्तों? पब्लिक हॉलीडे होगा। यस और नो? छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त, दो अक्टूबर, ये कुछ टेक्स्ट बुक में देके रखा है। ये कौन सा हॉलीडे हो जाएगा आपका बोलो तो एवरीवन? ये तुम्हारा पब्लिक हॉलीडे हो जाएगा दोस्तों। और इसीलिए, इसीलिए आप लोगों को एक चीज याद रखनी है मालिक, कि ये जो बिल है एक दिन पहले मतलब ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को क्या होगा, आपका बिल का ड्यू डेट आ जाएगा। तो देखना दोस्तों, आपको आंसर में ये भी दिया है छब्बीस जनवरी, तेईस भी है, तो आपको कंफ्यूज होने के इंपॉर्टेंट आईएमपी मार्क कर लो। आप कंफ्यूज हो ऐसे बहुत सारी बात है, लेकिन आपको आंसर समझा ना, ये ट्वेंटी सिक्स जैन क्यों नहीं लिया, क्योंकि पब्लिक हॉलीडे सर उन्होंने तो नहीं दिया। ये कुछ बातें आपको पता रखनी पड़ेगी। पंद्रह अगस्त, ट्वेंटी सिक्स जनवरी और दो अक्टूबर, ये याद रखो। इसके अलावा तो आपको कहेंगे, लेकिन ये आपको याद रखना है। समझा क्या राजा? यस और नो? दैट्स वाई आंसर क्या आया आपका ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी। चलो नोटिंग चार्जेस जो है बेटा, नोटिंग चार्जेस ध्यान से समझना। यहाँ पे उन्होंने क्या कहा है कि नोटिंग चार्जेस बॉर्न बाय। अब ये नोटिंग चार्जेस क्या होता है पता है? जब आपका बिल डिसऑनर हो जाता है, क्या हो जाता है बेटा? डिसऑनर मतलब क्या कि ड्यू डेट पे जब पेमेंट नहीं मिलता। अब पेमेंट नहीं मिलेगा तो नोटिंग चार्जेस को कौन बॉर्न करेगा? तो यहाँ पे तो अल्टीमेटली किसकी गलती थी सर? ड्रॉई की गलती थी। पॉइंट समझ में आ रहा है ना? ड्रॉई की गलती मतलब क्या सर? कि उस व्यक्ति ने, समझो उसकी गलती थी। ड्रॉई मतलब पैसे देने वाला व्यक्ति, ड्यू डेट पे मैं जा रहा हूं, मुझे पैसे ही नहीं मिल रहे। अब पैसे नहीं मिल रहे तो भाई तूने नहीं दिए, उसकी वजह से बिल डिसऑनर हुआ। बिल डिसऑनर हुआ तो मुझे नोटरी पब्लिक मतलब वो ऑफिशियल वो चीज कोर्ट में जाके कर लेना पड़ा कि हाँ ये पैसे नहीं मिले। किसकी गलती? ड्रॉई की। इसीलिए नोटिंग चार्जेस बॉर्न बाय अगर आया तो क्या रहेगा? ड्रॉई, मतलब जो पैसा देने वाला था। समझा बेटा? यस और नो? यस सर करके ये देखो साइड में आंसर भी आपका पॉइंट क्लियर हो गया। नाउ There are dash dash parties to bills of exchange, मैंने अभी अभी आपको बताया था। बोलो तो बेटा कितनी पार्टी होती है BILL OF EXCHANGE में? तीन पार्टी होती है। चलो आंसर आ गया आपका, कौन कौन बोलो? ड्रॉवर, ड्रॉई और पेई। वंस अगेन बोलो, ड्रॉवर, ड्रॉई और कौन बेटा? पेई। गुड। चलो आप इसका आंसर देने की कोशिश करो। When bill is drawn for 2 month after date and on 3rd January 2020, ठीक है, बिल कितने महीने के लिए ड्रॉ हुआ? 2 महीने के लिए। ये आफ्टर डेट आफ्टर साइट का क्या कंसेप्ट है मैं आगे बताऊँगा आपको, अभी फिलहाल टेंशन मत। कब ड्रॉ हुआ बेटा? 3 जनवरी। इस ड्यू डेट विल बी, बताओ तो क्या होगा? चलो यहाँ पे ध्यान दो, 3rd जनवरी महीने में दिया तो टेंशन ही नहीं, एक महीने बाद क्या आएगा? 3rd फरवरी, और एक महीने बाद क्या आएगा? 3rd मार्च। लेकिन हम कितने दिन ऐड करते हैं? 3 दिन ऐड, तो हमारा ड्यू डेट क्या आ जाएगा बेटा? 6 मार्च 2020। डन क्या एवरीबॉडी? यस और नो? यस सर। 6 मार्च कितना? 2020। आंसर मैच है। यस और नो सर? यस। नोटरी पब्लिक कौन रहेगा बेटा? तो गवर्नमेंट ऑफिसर ये नोटरी पब्लिक होता है, लिख लीजिए, टेक्स्ट बुक के ही सारे सवाल है, एक बार जाइए तो मेरे साथ आपका एटलीस्ट ये ऑब्जेक्टिव तो भी हो जाएगा और अकाउंट में ये 20 में से 20 मिलना ही चाहिए सर। ओके, तो नोटरी पब्लिक ये कौन होता है बेटा? गवर्नमेंट ऑफिसर होता है, ठीक है। चलो, व्हेन एक्सेप्टर मतलब ही drawee does not pay the amount of bill to the holder on due को, holder on the due date, it is known as. अगर ड्यू डेट पे पैसा नहीं मिला, यहाँ पे क्लियरली कहा है क्या बेटा? डज नॉट पे, मतलब पे ही नहीं किया ड्यू डेट पे, तो उसे क्या कहेंगे हम लोग? ऑनर की dishonour. Answer is dishonoring the bill. क्या बेटा? Dishonouring the bill. देखो मैं आपको ये कंसेप्ट बता देता हूँ। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है कि ड्रॉवर बैंक में बिल को क्या कर रहा है, मतलब दे के पैसा कुछ, मतलब 1000 रुपए का बिल रख रहा है, नाइन, नाइन हंड्रेड नाइनटी ले रहा है बैंक से, कम पैसा ले रहा है और बाद में बैंक रिकवर कर लेगी ड्रॉई से। डिस्काउंटिंग अलग से कंसेप्ट है, बताऊँगा। ऑनर मतलब क्या कि ड्यू डेट पे पैसा दे दिया उसे ऑनर कहते हैं, लेकिन अगर आपने पे नहीं किया तो उसे क्या कहते हैं? डिसऑनरिंग। आंसर आ रहा था मुझे पता है, लेकिन एक बार आप समझ लो, मैं जीरो से बता रहा हूँ, इस दिन आपने पढ़ा ही नहीं है। ओके इस मालिक, यस और नो, समझ में आ रहा है क्या दोस्तों? हाँ या ना? चलो लास्ट क्वेश्चन है हमारा और आज का सेशन भी एंड करेंगे। फिफ्टी इलेवन मिनट्स में आपका इतना तो हो जाना चाहिए है ना। BILL OF EXCHANGE की सारी चीजें करेंगे, दस मार्क्स, 10 से 12 मार्क्स का सवाल है ये और आराम से आता है करके। The person who accept the bill treated the bill as, बेटा बताओ, अब ये बहुत आईएमपी कर लो इसको, आईएमपी ये समझता ही नहीं कि क्या क्वेश्चन था, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। The person who accept the bill treat the bill. अब देखो जो बंदा ड्रॉ करता है उसे मैं क्या कहता हूं, देखो बहुत ध्यान से बता रहा हूं, ड्रॉवर। जो बिल को एक्सेप्ट करता है उसे मैं क्या कहता हूं, ड्रॉवी, बराबर। तो आपने जनरल एंट्री तो किया रहेगा, ड्रॉवर के लिए ये जो बिल है इसे क्या कहा जाता है बेटा, बिल्स रिसीवेबल।
और ड्रॉई के लिए जो बिल है इसके लिए वो क्या होता है? बिल्स पेएबल। समझ में आ रहा है क्या बेटा? यस और नो? ड्रॉवर के लिए वो बिल्स रिसीवेबल है, ड्रॉई के लिए वो बिल्स पेएबल है। क्या कहा मैंने? बिल्स पेएबल है। तो इसीलिए इसका आंसर क्या होगा? The person who accept the bill, accept कौन करता है? ड्रॉई, इसीलिए उसे क्या कहा जाएगा? बिल्स पेएबल। दैट्स ऑल, ये हो गया आपका आंसर, देख लीजिए। डन। तो ये दस क्वेश्चन समझे, याद रहेंगे आपको, यस और नो? यस। तो ये छोटा सा क्वेश्चन था, अपने टेक्स्ट बुक के सारे क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव ही थे लेकिन उसे समझ लिया। क्या आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ बेटा? यस और नो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने सारे दोस्तों तक शेयर कीजिए, है ना। आपको ये कंसेप्ट अच्छा लगा तो बताइए, वैसे कमेंट कीजिए, है ना। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। BILL OF EXCHANGE ऐसे ही करके हम धीरे धीरे करके खत्म कर देंगे। एक दिन में चीजें नहीं होती, हाँ, लेकिन एक दिन जरूर होती है और एग्जाम से पहले तो हम कर ही लेंगे। चलो दोस्तों यहाँ पे मैं रुकता हूँ। Thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।